हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with trick में। तो चलिए दोस्तों, आज हम देखेंगे साधारण ब्याज मतलब SI, simple interest. साधारण ब्याज को simple interest बोलते हैं, SI, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले इसके कुछ एक तो फार्मूला देख लेते हैं, SI बराबर क्या होता है। तो देखिए SI बराबर होता है पी गुणे आर गुणे टी बाई हंड्रेड, ठीक है। ये याद रखिएगा, SI बराबर पी गुणे आर गुणे टी बाई हंड्रेड। अब देख लेते हैं पी बराबर क्या होता है, पी बराबर प्रिंसिपल होता है, इसको क्या बोलते हैं, मूलधन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आर देख लेते हैं, आर बराबर रेट होता है, ये दर होता है। टी बराबर होता है टाइम, मतलब समय होता है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो ब्याज बराबर मूलधन गुणे समय गुणे दर बट्टा सौ होता है हिंदी के विद्यार्थियों के लिए, और ये हमेशा पूछा जाता है, कोई ना कोई एग्जाम में हमेशा पूछा ही जाता है। तो चलिए इसका हम पहले फार्मूला देख लेते हैं, ठीक है। फार्मूला देख लिए, उसके बाद हम देखेंगे इसका trick भी, ठीक है। फार्मूला आप लोग याद रखिएगा, SI बराबर P I T by hundred, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे कुछ क्वेश्चन और trick. तो चलिए मान लीजिए एक क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें दिया है पी बराबर दिया है एक हज़ार रुपया, प्रिंसिपल मतलब मूलधन दिया है एक हज़ार रुपये, ठीक है। रेट दिया है दस परसेंट और टाइम दिया है मान लेते हैं एक साल, ठीक है, एक वर्ष टाइम दिया है। और इसका हमें SI निकालना है, ब्याज निकालना है। तो क्या करेंगे हम, पी गुणे आर गुणे टी बाई हंड्रेड, मूलधन गुणे समय गुणे दर बट्टा सौ बराबर निकाल लेंगे पी एक हज़ार, पी एक हज़ार, एक हज़ार मैंने रख दिया। रेट कितना है दस परसेंट, दस मैंने रख दिया। टाइम कितना है एक साल, और नीचे सौ, दो जीरो से दो जीरो मैंने काट दिया, बराबर में SI बराबर हमारा ब्याज कितना आ गया, दस दहिया सौ रुपया हमारा ब्याज आ गया, ठीक है, ये आ गया। और देखते रहिए, मैं आपको trick भी बताऊंगा, पहले ये बता लेता हूँ, चलिए ठीक है। और इसमें क्या पूछता है, एक आता है मिश्रधन ए अमाउंट, ठीक है, वो मैं बता देता हूँ। तो चलिए एक और इसमें क्वेश्चन आता है अमाउंट, ए अमाउंट मतलब मिश्रधन, बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। तो मिश्रधन बराबर कित, कितना होता है, मिश्रधन बराबर होता है मूलधन प्लस ब्याज बराबर पी प्लस SI होता है, ठीक है। मिश्रधन बराबर कितना होता है, मूलधन प्लस ब्याज होता है, ठीक है। तो अब चल लेते हैं एक मिश्रधन निकालने की फॉर्मूला देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम trick पे आएंगे। मिश्रधन का ये फॉर्मूला है, आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए इसी पे मैं एक ले लेता हूँ, वही वही क्वेश्चन पिछला वाला, पी बराबर एक हज़ार है, आर बराबर दस परसेंट है और टी बराबर एक वर्ष दिया है, ठीक है। तो SI बराबर हम निकालेंगे पी गुणे आर गुणे टी बाई हंड्रेड। फार्मूला आप लोगों को रट जाना है, ओके। अब चलते हैं, पी बार रखते हैं एक हज़ार गुणे दस गुणे एक बाई हंड्रेड, कटा लेते हैं तो SI बराबर हमारा कितना आ गया, सौ आ गया, ठीक है। SI बराबर आ गया सौ। हमें निकालना क्या है, मिश्रधन, हमें निकालना है अमाउंट। तो अमाउंट बराबर होता है मूलधन पी प्लस ब्याज S I, P plus S I होता है। तो हम पी कितना है मेरा, पी जो है एक हज़ार दिया है, प्लस SI कितना है, SI जो हम निकाले अभी सौ आया, तो हमारा कितना आ गया, ग्यारह सौ मिश्रधन आ गया, ठीक है। अब चलिए हम trick पे आते हैं। तो चलिए उसी क्वेश्चन को लेकर हम trick से बनाते हैं, ठीक है। तो trick देखिएगा, एकदम देखते रहिएगा आप लोग। पी बराबर एक हज़ार दिया है, रेट दिया है दस परसेंट और साल कितना है, एक साल के लिए। अब देखिए हम ये क्या trick लगा रहे हैं, तो trick के लिए क्या करते हैं, इसका रेट को और टाइम को, रेट कितना है दस परसेंट और टाइम को गुणा कर देते हैं। तो दस परसेंट गुणा एक बराबर कितना हुआ, दस परसेंट। दस परसेंट को काट लेते हैं, दस बट्टा सौ हो जाएगा, जीरो से जीरो, एक बट्टा दस आ गया, ठीक है। अब एक बट्टा दस मतलब क्या हुआ, देखिए हम लोगों ने ब्याज पे किया है, दस होगा हमारा मूलधन, ठीक है, दस हो जाएगा मूलधन और ये एक हो जाएगा ब्याज, ठीक है, दस हो जाएगा मूलधन, एक हो जाएगा हमारा ब्याज। तो अब इसी से अब निकाल लेंगे, ध्यान से समझिएगा, पहले रेट को और टाइम को गुणा कर लेंगे, उसके बाद दस परसेंट है तो दस बट्टा सौ कर लेंगे, एक बट्टा दस आ गया, नीचे वाला हमारा मूलधन हो गया, ये हमारा ब्याज हो गया। मिश्रधन अगर निकालना हो तो मैंने क्या बोला था, मिश्रधन बराबर मूलधन प्लस ब्याज होता है, होता है। तो मूलधन दस है, ब्याज एक है, मिश्रधन हमारा ग्यारह, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। उसके बाद क्या करते हैं, मूलधन अगर हमें निकालना है, हमें ब्याज निकालना है तो मूलधन दस दिया है बराबर मूलधन यहाँ कितना दिया है एक हज़ार, तो यहाँ हम काट लेंगे मूलधन। अब ब्याज के लिए हम क्या करेंगे, ब्याज बराबर एक है, ठीक है, तो सौ गुणे ब्याज एक करेंगे बराबर सौ हमारा ब्याज आ गया, ठीक है। एक मिनट देखिएगा, सौ हमारा ब्याज आ गया, ब्याज तो निकल गया, मूलधन तो दिया ही एक हज़ार। अब हमें क्या निकालना है, मिश्रधन निकालना है, ठीक है। अब मिश्रधन के लिए हम क्या करेंगे, मिश्रधन हमारा कितना है ग्यारह, ग्यारह मिश्रधन है, एक बराबर आया कितना था सौ, तो ये हो गया हमारा ग्यारह सौ मिश्रधन आ गया, ठीक है। समझ नहीं आया मैं एक बार और बता देता हूँ आपको, ठीक है, चलिए समझ लीजिएगा आपको। P बराबर एक हज़ार दिया है, आर बराबर दस परसेंट दिया है, T बराबर एक दिया है, ऐसा ही निकालना है हमें ब्याज। तो रेट को टाइम से गुणा कर देंगे, दस परसेंट है, दस बटा सौ, जीरो से जीरो कट गया, एक बट्टा दस, ब्याज एक बटा दस आ गया, नीचे वाला हमारा मूलधन हो जाएगा, ऊपर वाला ब्याज हो जाएगा। मूलधन प्लस ब्याज होता है मिश्रधन, मैंने मिश्रधन ग्यारह निकाल लिया, ठीक है। अब दस बराबर हमें मूलधन नीचे वाला है तो मूलधन दिया एक हज़ार, दस बराबर एक हज़ार मैंने कर लिया। अब जीरो से जीरो काट लेते हैं तो एक बराबर हमारा कितना आ गया, सौ आ गया, सौ आ गया एक बराबर। तो हमारा ब्याज, ब्याज निकालना है तो ब्याज कितना एक है, तो सौ से एक में गुणा कर देंगे सौ आ गया। हमारा मिश्रधन कितना ग्यारह है, तो ग्यारह गुणे सौ में कर दिया तो ग्यारह सौ हमारा मिश्रधन हो गया, ठीक है। तो चलिए, अगर आप लोगों को रेट निकालना है या टाइम निकालना है तो उसी फार्मूला पर आप लोग निकाल सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय।